नमस्कार दोस्तों, इस्टेडी अट्डा के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है, देखिया हमें आलसो वैरिफाइड एडुकेटर अनकैडमी, तो आप मुझे अनकैडमी पे फॉलो कर सकते हैं, आप अनकैडमी का लर्निंग आप डाउनलोड करके वहाँ पे हीमंत मिसर सर्च के लिए आपको मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी, वहाँ पे मैं SSC और Railway Exam के लिए पूरा एक-एक जो प्रिवेस यर क्वेस्टन आया है, एक-एक क्वेस्टन लेके पूरा डिटेल एनालिसिस किया हूँ, आपको एक-एक आप्शन का मीनिंग वहाँ पे समझाया गया है, तो वहाँ पे जाएए, आप learning app डाउनलोड कीजे और वहाँ पे आप मुझे फॉलो कीजे, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आएं, तो जल्दे से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक कर दे, और अगर इस चैनल के आपके वीडियो का नोटिफिकेशन मिलने लगेगा, तो देखिए, आज कुछ क्वेशन करेंगे जो कि भारती रेलवे एकजाम के किसी भी परटन के लिए बहुत ज़्यादा important है, और सारे क्वेशन जो है भारती रेलवे एकजाम से related होंगे, जैसे हमारा पहला क्वेशन है कि भारती रेलवे पर किसका एका द record, PNR का full form है, भारत में सबसे छोटी रेलवे दूरी कहां की है, तो सबसे छोटी रेलवे दूरी जो है, नागपूर से अजनी है, तीन किलोमीटर की, यही सबसे छोटी दूरी है, इसको याद रखेगा, तीन गेज वाला रेलवे इस्टेशन है, जहां पे तीनों गेज है वो कौन सा रेलवे इस्टेशन है, तो वो आपका सिली गुडी का रेलवे इस्टेशन है, नेक्स कोईस्टन है, भारती रेलवे में लगबग कितने लाख नियमित करमचारी कारज़त हैं, तो 13.28 लाख नियमित करमचारी यहां पे कारज़त हैं, भारत का सबसे लंबा रेल यूजर भारती रेलवे ने घोसित किया था जीवन रेखा एक्सप्रेस बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है कब सुरू हुई थी तो ये जो है 1991 में सुरू हुई थी अगला कोश्चन है कि भारत में सबसे पहले रेलवे टाइम टेबल किसने बनाया था बहुत अच्छा कोश् 1982 में दिल्ली से लेकर जैपूर के बीच में सुरू की गई अगला कोश्चन देखते है भारत की पहली रेल ने मुंबई से ठाणे तक की कितनी दूरी तैंगी थी तो ये जो है 34 किलोमीटर की दूरी थी इसे किस ने सुरू किया था तो इसे लाड डलहो जी ने स्टार्ट कर नाम है तो उसका नाम है आई बी आई बी आर एस की फुल फॉर्म क्या है देखिए आई बी आर एस इसका फुल फॉर्म क्या है इसका फुल फॉर्म है इंट्रेक्टिव वायस रिस्पॉंस सिस्टम रेलवे के सबसे लंबे नाम वाला स्टेशन क्या है अभी छोटा बताया तो आप सबसे लंबा देख लिजे वेंकेटन नर सिंगा राजु वारी पेटा ये कहां पे है ये तमिल नाडु में है भारत का सबसे लंबा रेलवे पूल कौन सा है तो ये जो है आपका नहरु सेतु है देखे अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज एक लाइक जरूर कीजएगा साथ में कमेंट करके हमें बताईएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और पॉसिबल हो तो सेयर भी कर दिजएगा ये जरूरी नहीं है लेकिन लाइक जरूर किज़ेगा अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो अगला कोश्चन देखते हैं कि भारती रेलवे का प्रसासन एवं संचालन किसके अंडर है किसके पास है तो ये जो है रेलवे बोर्ड के पास है इंडियन रेलवे का एसिया में कौन सा अस्थान है तो पहला है और पूरे वर्ल्ड में देखेंगे तो दूसरा है पहले नंबर पर कौन से है अमेरिका है मैत्री एक्सप्रेस किन दो देशों के मद्दे चलती है तो हमारी मैत्री एक्सप्रेस जो है भारत और बांगला देश के मद्दे चलती है TMS की फुल फॉर्म क्या है TMS ये नाम अपने काफी सुना होगा Train Management System Broad Gauge Rail की चौड़ाई कितनी होती है पिछले भी को था 1.676 मीटर भारत की सबसे लंबी रेल गाड़ी कौन सी है तो प्रियाग राज एक्सप्रेस जो है सबसे लंबी रेल गाड़ी है भारत की पहली बिद्दुत रेल कौन सी है तो ये तो सबको पता होगा Duncan Queen कल्यान से पुने भारती रेलवे का मुख्याला कहां पर इस्तित है भारती रेलवे का मुख्याला जो है नई दिल्ली में है RRF की फूल फॉर्म क्या? RRF की फूल फॉर्म क्या है? Railway Reservation Form स्रीधरन को मेट्रो मैन उपनाम दिया गया था Rail Coach Factory RSF कहां पर इस्तित है? तो ये आपका कपूर थला में इस्तित है TTE आपको अक्सल ट्रेट में मिल जाते हैं इसका फूल फॉर्म क्या होगा? तो ट्रेवलिंग टिकेट एक्जैमिनर इंडियन रेलवे का स्लोगन क्या है? बहुत बार कोश्चन पूछा गया है ये भी आपका मोस्ट इंपोर्टन कोश्चन है तो इंडियन रेलवे का स्लोगन है Life Line of the Nation मैत्री एक्स्प्रेस किन दो देशों के बीच चलती है? अभी इस फे दुबारा एक कोश्चन आ गया भारत की सबसे तेज ट्रेन कौन सी है? तो अब ये बदल गया है ये पहले थी आपको इसका नाम कमेंट करके बताना कि भारत की जो है सबसे तेज ट्रेन कौन सी है? भारत का पहला भारत का पहला कम्पूटरी कृत अरचण कहां शुरू हुआ है तो ये जो है नई दिल्ली से स्टार्ट हुआ था ताइम तो ताइम आप नीचे कमेंट किजेगा आपको दो तीन कोईश्चन का कमेंट करना है पहला तो सबसे तेज ट्रेन कौन सी है दूसरा किस समय सबसे पहल अठारो सो तिर्पन इसवी को भारती रेलवे की स्थाफना हुई थी भारत की अगला कोश्चन है भारत की पहली रेलवे सुरंग का क्या नाम था तो ये नाम था पार्सिक रेलवे Most important question ये भी है इसको भी आप याद रखेगा Next question देखते हैं भारत में rail line बिछाने का सरे किसे प्राप्त है तो Lord Dalhor जी को जो है भारत में rail line बिछाने का सरे प्राप्त है अगला question देखते हैं भारत का दूसरा सबसे लंबा platform पहला सबसे लंबा platform तो गोरकपूर है ये सभी आपको लोग को पता होगा लेकिन दूसरा सबसे लंबा platform कहा है तो ये जो है खड़कपूर पस्चिम मंगाल में है सबसे पहले rail budget किसने पेस किया था तो John Mathai ने अगला question है डीजन लोकोमेटिब modernization workers कहां पर स्थित है तो ये जो है पटियला पंजाब में इस्थित है भारत पाकिस्तान के बीच जो है कौन सी ट्रेने चलती है तो दो ट्रेने चलती है भारत और पाकिस्तान के बीच एक तो समझा होता एक्सप्रेस है और दूसरा थार एक्सप्रेस नेक्स question देखते हैं ये भी important है भारती रेलवे का स्थाई सुभंकर क्या है तो भारती रेलवे का स्थाई सुभंकर जो है भोलू गाड के रूप में गज हरी बत्ती वाली लालटेन उठाए हुए है भारत के आजाद होने के बाद सबसे पहला रेल मंत्री कौन बना तो वो को ये lesson पसंद आया हो तो please एक like जरूर किजेगा thank you everyone